नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा अपनी इस वीडियो में आपके लिए लेकर आई हूँ एक और model test paper class 12th के लिए सब्जेक्ट painting. दोस्तों, इसके साथ ही आप सभी को ढेर सारी विशेज़ आपके कल के board exam के लिए। आशा करती हूँ कि आपका पेपर बहुत अच्छा होगा और आप मैक्सिमम मार्क्स उसके अंदर स्कोर कर सकेंगे। इसके साथ ही दोस्तों, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि कल जब आप अपना पेपर देकर आएँ तो आप अपने मार्क्स टैली कर सकें, जो आंसर की मैं प्रोवाइड करूँगी उसके माध्यम से। उससे पहले, पेपर देने से पहले लास्ट एक model test paper आप इसको भी ज़रूर पढ़ें, हो सकता है इसमें से भी कुछ क्वेश्चंस आपके उस पेपर में बैठ जाएं। शुरू करते हैं पहले प्रश्न के साथ। राजपूत पेंटिंग्स पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। तो दोस्तों, हम जाएंगे इसमें ऑप्शन सी के साथ, आनंद कुमार स्वामी। सेकंड क्वेश्चन है फ्रेंड्स, किस मुगल बादशाह के शासनकाल में सर्वाधिक संख्या में पोर्ट्रेट painting बनाई गई थी? सर्वाधिक संख्या में पोर्ट्रेट painting दोस्तों शाहजहां के समय बनाई गई थी। मैं इस चीज़ को क्लियर करूंगी और आप लोग भी याद रखें कि पोर्ट्रेट painting, जिसको हम सभी चित्र या व्यक्ति चित्र भी कहते हैं, इसकी शुरुआत अकबर के समय से हुई थी। अकबर के समय में सभी चित्र बनाने शुरू हुए थे, लेकिन जहांगीर के समय सबसे सुंदर सभी चित्र बनाए गए। और अगर पूछा जाए कि सर्वाधिक या सब संख्या में सबसे ज़्यादा छवि किसके समय बनी, तो वो शाहजहां के समय बनी। क्वेश्चन नंबर 3 है, अकबरनामा पुस्तक के लेखक का नाम बताइए। तो अकबरनामा लिखी थी अबुल हसन ने। दोस्तों सॉरी, बिल्कुल गलत बताया मैंने आपको, ये, ये है ऑप्शन बी अबुल फजल। अबुल हसन, अ, जो थे वो चित्रकार थे, जहांगीर कालीन चित्रकार थे, और अबुल फजल राइटर थे जिन्होंने लिखी अकबरनामा। क्वेश्चन नंबर 4 है फ्रेंड्स, उस मुगल शासक का नाम बताइए जिसने गोलकुंडा पर विजय प्राप्त की। तो दोस्तों उसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी औरंगजेब। औरंगजेब से पहले कोई भी शासक गोलकुंडा पर विजय प्राप्त नहीं कर पाए थे। क्वेश्चन नंबर 5 है, दक्षिणी कला शैली का समय बताइए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं 15 से 16 शताब्दी, 16 से 18, 17 से 19 और 16 से 20। दोस्तों इसका सही आंसर है 16 से उन्नीसवीं शताब्दी। क्योंकि अब इसमें ऑप्शन नहीं है सोलह से उन्नीस, तो इस वजह से हम सत्रह से उन्नीस यानी ऑप्शन सी को सही मानेंगे, लेकिन इसका सही समय है सोलह से उन्नीसवीं शताब्दी। क्वेश्चन नंबर सिक्स है फ्रेंड्स, बनी ठनी किस रंग का पारदर्शी दुपट्टा ओढ़कर चित्रकार ने चित्रित किया हुआ है? तो नीले रंग का पारदर्शी दुपट्टा बनी ठनी ने पहना है। क्वेश्चन नंबर सेवन है फ्रेंड्स, पिछवाई कला कहाँ की प्रसिद्ध कला है? तो पिछवाई का संबंध नाथ द्वारा से है, जिसमें श्री कृष्ण से या उनके जीवन से संबंधित लीलाओं का चित्रण किया जाता है। निम्न में से कौन सा कला केंद्र पहाड़ी कला से संबंधित नहीं है? तो इसका एक भी ऑप्शन सही नहीं है फ्रेंड्स। मंडी भी पहाड़ी में है, बसोली भी, गुलेर भी और चंबा भी। अब जाते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन के साथ। गोल गुंबद कहाँ स्थित है? तो गोल गुंबद बीजापुर में स्थित है, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर दस है फ्रेंड्स, पहाड़ी शैली मुख्यतः किससे प्रभावित थी? तो पहाड़ी शैली मुगल से, मुगल या राजस्थानी से, बंगाली से या सांसारिक से। तो हम जाएंगे ऑप्शन बी के साथ, मुगल शैली और राजस्थानी शैली से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चित्रकार नैनसुख का संबंध किस कला शैली से है? देखो दोस्तों, यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है कांगड़ा, गुलेर, बसोली और गढ़वाल। तो नैनसुख जो चित्रकार हैं उन्होंने गुलेर शैली में भी काम किया है और उन्होंने कांगड़ा में भी काम किया है। गुलेर में पहले उन्होंने गुलेर में काम किया और जब गुलेर राज्य के साथ साथ दूसरा राज्य कांगड़ा बना दिया गया, जो गुलेर के शासक थे उनके छोटे भाई ने कांगड़ा में शासन कार्य संभाला, तो फिर नैनसुख उनके छोटे भाई के राज्य में चले गए चित्रकारी करने के लिए। तो हम डालेंगे option B Guler. Question number बारह है फ्रेंड्स, निम्न में से किस कलाकार का संबंध राजस्थानी शैली से है? तो राजस्थानी शैली में निहाल चंद थे। क्वेश्चन नंबर तेरह खंड बी जो हमारा शुरू हो रहा है, तो ये है किस मुगल चित्रकार को पूर्व का राफेल कहा जाता है? तो ऑप्शन सी बेहजाद को पूर्व का राफेल कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौदह, मेवाड़ शैली के चित्रों की रंग योजना कैसी है? मेवाड़ शैली की रंग योजना आकर्षक है। हम जाएंगे ऑप्शन सी के साथ। सलीम का जन्म चित्र किस मुगल शासक के समय चित्रित किया गया? तो ये अकबर के समय चित्रित किया गया, ऑप्शन डी, क्योंकि सलीम अकबर के बेटे थे, जिनको हम जहांगीर के नाम से जानते हैं। आगे, चार मीनार कहाँ स्थित है? चार मीनार दोस्तों हैदराबाद में है, ऑप्शन ए। सम्राट आदिल शाह का संबंध दक्षिणी कला शैली के किस कला केंद्र से है? तो आदिल शाह का संबंध बीजापुर से है, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर अठारह है फ्रेंड्स, कौन सी पुस्तक अकबर के पूर्वजों का वर्णन करती है? तो आईने अकबरी, बाबरनामा, शाहनामा या हमजानामा? तो हम जाएंगे ऑप्शन सी शाहनामा के साथ। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है फ्रेंड्स, किस मुगल शासक ने हिंदू ग्रंथों का फारसी में अनुवाद कराया? तो अकबर, ऑप्शन सी, इन्होंने हिंदू ग्रंथों को अनुवाद करवाया फारसी में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है फ्रेंड्स, मारू रागनी चित्र राजस्थान की कौन सी कला शैली से संबंध रखता है? तो इसका आंसर होगा मेवाड़, किशनगढ़, बूंदी और डी बीकानेर। तो मारू रागनी का संबंध है ऑप्शन ए मेवाड़ शैली से। मारू रागनी चित्र जिसको हम जोधपुर शैली में भी चित्रित किया गया है ये वाला चित्र, और सर्वाधिक मात्रा में ये जोधपुर शैली में बनाया गया है, क्योंकि यहाँ पर अब जोधपुर नहीं है तो हम मेवाड़ के साथ जाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है दोस्तों, पटवा कला किस राज्य से संबंधित है? तो पटवा जो कपड़े पर बने हुए चित्र हैं उनका संबंध है ऑप्शन ए पश्चिम बंगाल से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अनवर सुलेही और यूसुफ जुलेखा किसके काल की किंवदंतियां हैं? तो हम जाएंगे ऑप्शन सी कुली कुतुब शाह। देखिए दोस्तों, कहीं कहीं पे इसका आंसर यूसुफ आदिल शाह भी दिया हुआ है। मैं इस चीज़ को भी आपको क्लियर कर दूं। तो जब किंवदंतियों की बात हो रही है तो वो किंवदंतियाँ कुली कुतुब शाह हो गए और उनको चित्रित करवाया था यूसुफ आदिल शाह ने। अगर पूछा जाता है अनवर सुलेही और यूसुफ जुलेखा को किसने चित्रित करवाया, तो हम जाएंगे यूसुफ आदिल शाह के साथ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, राजस्थानी शैली को दूसरे किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन सी राजपूत कला के नाम से। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, भारत सरकार द्वारा किस प्रसिद्ध राजस्थानी painting पर डाक टिकट जारी किए गए? तो अब तक आप सभी को याद हो गया होगा ऑप्शन सी बनी ठनी। खंड सी, इनमें से कोई पांच आपको करने हैं, ऐसा आपके पेपर में आएगा, लेकिन आपको याद पूरे छह क्वेश्चन करने हैं। तो इसके अंदर क्या होता है कि हमको आ, मिलाना रहता है कि एक और दो सही है, दो और एक सही है, और एक और दो दोनों सही है, दो एक की व्याख्या करता है, एक सही है लेकिन दो गलत है, एक गलत है लेकिन दो सही है। इसके अकॉर्डिंग हमें मैच करने हैं पांच क्वेश्चंस। तो पहला है यहाँ पे राजस्थानी painting को सुलेमानी पत्थर से जलाया जाता था। सेकंड, आकर्षक चमक के लिए एक समान चमक देने के लिए सुलेमानी पत्थर का इस्तेमाल किया जाता था। तो इसके अंदर हम जाएंगे ऑप्शन बी के साथ, एक और दो दोनों सत्य हैं लेकिन दोनों एक दूसरे की सही से व्याख्या नहीं करते।
क्वेश्चन नंबर, मैं अगर इस पे बी लगा दूंगी तो समझने में थोड़ी दिक्कत होगी, इसलिए मैं यहाँ पर ऑप्शन बी लिख देती हूँ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, राजस्थानी पेंटिंग्स वसली पर चित्रित की गई थी। वांछित मोटाई प्राप्त करने के लिए वसली का उपयोग किया जाता था। देखो बेटा, वसली क्या होती है? कागज़ के ऊपर कागज़ चिपकाते हैं, फिर उस पर और कागज़ चिपकाते हैं और कागज़ चिपकाते हैं, मतलब हम कागज़ की एक मोटी लेयर तैयार कर लेते हैं, उसको कहते हैं वसली। और वसली पर राजस्थानी पेंटिंग्स बनाई गई थी और मोटाई प्राप्त करने के लिए बनाई गई थी। तो इसके साथ भी हम जाएंगे ऑप्शन बी के साथ कि हाँ ऐसा है, लेकिन वो एक दूसरे की सही व्याख्या नहीं करते। Question number twenty seven, Krishna on swing painting Nooruddin द्वारा चित्रित की गई थी। कृष्ण और स्विंग पेंटिंग बीकानेर शैली से संबंधित हैं। तो कृष्ण और स्विंग नूरदीन द्वारा चित्रित की गई और ये बीकानेर शैली से संबंधित हैं। ये दोनों क्वेश्चन सही हैं, हम जा रहे हैं बी के साथ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, स्वदेशी विषयों के समामेलन के लिए मुगल शैली जिम्मेदार थी। इस अवधि की कला विदेशी प्रभावों के संश्लेषण को दिखाती है। ये बातें भी सही हैं, लेकिन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, हाजी मदनी शाहजहां काल के चित्रकार हैं। ये बिल्कुल सही बात है। हाजी मदनी ने आगरा में ताजमहल का निर्माण किया, ये गलत है। तो हाजी मदनी शाहजहां कालीन चित्रकार हैं, लेकिन ताजमहल आगरा में हाजी मदनी ने नहीं किया। तो उनतीस में एक सही है लेकिन दो गलत है। हम जाएंगे ऑप्शन सी के साथ। Question number thirty, column A को कॉलम बी के उपयुक्त मिलान के साथ सुमेलित करें। तो दोस्तों पिछवाई क्या है? श्री कृष्ण जी के पीछे का पर्दा। और मिस्किन कौन है? जिन्होंने कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत उठाया है, ये वाला चित्र बनाया है। बनी ठनी ने कमल अपने बाएं हाथ में पकड़ा हुआ है और अनवर सुलेही को चित्रित कराया था आदिल शाह ने, या ये उसके समय की किंवदंतियां हैं। तो दोस्तों कहीं ना कहीं इस ऑप्शन से भी हम जाते हैं जो हमारा पहला क्वेश्चन गया हुआ है कि आदिल शाह के समय, तो हम इसको कुली कुतुब शाह ना मान करके हम जाएंगे आदिल शाह के समय। कहीं कहीं पर इसका आंसर कुली कुतुब शाह भी दिया हुआ है, लेकिन हम फाइनल करते हैं इसको कि ये आदिल शाह के समय ही चित्रित किए गए और किंवदंतियाँ भी मशहूर हुई।
आशा करती हूँ दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि इस तरह की और वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। और आप सभी को आपके कल के board exam के लिए बेस्ट ऑफ लक। आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे मार्क्स painting एग्ज़ाम में लेकर के आएंगे। इसी के साथ बाय बाय दोस्तों।